नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों। Taliban Afghanistan में अपने पैर पसारते ही जा रहा है और Taliban ने Afghanistan की बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट पे अपना कंट्रोल कर लिया है। तो ऐसे में भारतीय गवर्नमेंट ने, भारतीय सरकार जो है, उन्होंने Afghanistan में रहने वाले जो भारतीय हैं, कॉन्ट्रैक्टर हैं, बिजनेसमैन हैं, सर्विस सेक्टर में जो लोग हैं, साथ ही साथ जो गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, उन सबको एक बहुत स्पष्ट रूप से चेतावनी दी है और एक एडवाइजरी जारी करते हुए उन्होंने स्पष्ट रूप से तेरह पॉइंट की एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें बताया कि आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्योंकि कई तरीके की जो थ्रेट्स हैं वो इंडियंस के ऊपर वहां पे जारी हैं। बहुत तेजी से Afghanistan में अपने पैर पसारा। मैं नेक्स्ट स्लाइड में पहले आपको ये दिखाऊंगा कि Taliban का स्टेटस क्या Afghanistan में। ये देखिए, ये है अभी तीन दिन पहले की जो न्यूज है, तीन दिन पहले का स्टेटस है कि Afghanistan की लगभग 40 परसेंट जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो Taliban के कंट्रोल में। आप समझिए 40 परसेंट ऑफ Afghanistan का जो एरिया है वो Taliban के कंट्रोल में, और केवल और केवल 21 परसेंट जो है, 21 percent that is under government of Afghanistan control, और जो 39 परसेंट है वो भी कंटेस्टेड है, और कंटेस्टेड में बहुत बड़ी चेतावनी है, चुनौती है Afghanistan के लिए, क्योंकि यूएस ट्रूप्स जो है वो बहुत तेजी से बाहर निकल रहे हैं और September में कंप्लीटली बाहर निकल जाएंगे। देखते हैं बाइडन जी और जो यूएस और नाटो जो कंपनीज है उनका क्या विचार है, वो कैसे इस Afghanistan में शांति बहाली करने की बात कर रही है, Taliban के साथ उनकी क्या टॉक्स चल रही हैं। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं जो 34 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो गवर्नमेंट ऑफ Afghanistan के अंतर्गत जो जगह है वहां पे स्थित है, और 30 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो Taliban कंट्रोल डिस्ट्रिक्ट्स में है, 36 परसेंट पॉपुलेशन कंटेस्टेड एरिया में है। तो आप ओवरऑल ये समझिए कि आधी भी, आधी छोड़िए, 40 परसेंट जो इलाका है वो भी, और 40 परसेंट इलाका और 40 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो तक गवर्नमेंट ऑफ Afghanistan के अंतर्गत नहीं है, और 40 परसेंट से ज्यादा अगर मैं बात करूं वो है Taliban के कंट्रोल में। तो ये बहुत ही बड़ा चैलेंज आ गया है Afghanistan में सभी देशों के लिए, खासतौर पर भारत जैसे देश के लिए जो आतंकवाद की चुनौती को दो तरफा तीन तरफा तरीके से झेल रहा है वर्तमान में। इसके साथ साथ मैं आपको ये और बताना चाहता हूं कि Taliban ने कई नए नए तरीके के इक्विपमेंट्स के माध्यम से अपने कंट्रोल को बनाए रखने की बात की। ये एक ट्वीट है जिसके माध्यम से बताया जा रहा है ये kabul हाईवे है और वहां पे जो उसका बेस है उससे आप ये देखिए ड्रोन्स के माध्यम से सर्विलांस किया जा रहा है। Taliban ड्रोन्स का यूज कर रहा है काराबाग गजनी जो है उस जगह पे, और उससे श्योर करता है कि जो उसके कब्जे में है वो वही सही बना रहा है और उस पर गवर्नमेंट ऑफ Afghanistan का कंट्रोल नहीं है। और ऐसे में वो क्या करता है कि जो वहां पे प्रो गवर्नमेंट सोल्जर्स या मिलिशिया के मैन है, जो फिर जो आर्मी के मैन है, उनको भी कंट्रोल करता है, कैप्चर करता है और उनसे सेवरल टाइप्स ऑफ वेपन भी कैप्चर कर लेता है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज अफगान Afghanistan के सामने आ रहा है। और एक चीज मैं बता दूं, ये जो हाईवे जिसकी मैं तस्वीर दिखा रहा हूं ये है kabul कंधार हाईवे। तो ये बहुत बड़ी कनेक्टिविटी की एक जो रास्ता है वो Afghanistan ने कब्जा कर लिया है। तो इस तरीके से Taliban बहुत हाईटेक तरीके से अब वॉरफेयर कर रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूं कि न्यूज एक और है कि इंडिया ने 13 पॉइंट सिक्योरिटी एडवाइजरी जारी की अपने नेशनल्स के लिए Afghanistan में एज Taliban गेन्स ग्राउंड। मैंने आपको बताया कि Taliban का कितना परसेंट हो गया, कितना पॉपुलेशन उसके परसेंट के अंदर है, तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि इंडिया टुडे के अभी दो घंटे पहले की न्यूज है कि अब वापस Afghanistan जो है Taliban के लिए हैप्पी हंटिंग ग्राउंड बनता जा रहा है। क्यों? क्योंकि यूएस फोर्सेस पिछले तीन चार सालों से बड़ा ही एक एक डाउट का, एक संदेह का, संदिग्धता का माहौल बना हुआ था, यूएस फोर्सेस जाएंगी नहीं जाएंगी, और साथ ही साथ जो अदर कंट्रीज हैं जिनमें पाकिस्तान, चाइना और भी कई कंट्रीज हैं जो Taliban को वेपन सप्लाई कर रही है, फाइनेंस सप्लाई कर रही है, और आईसिस के खत्म होने के बाद Taliban अपना वापस से सर उठाता जा रहा है। तो अब ये इसलिए हैप्पी हंटिंग ग्राउंड हो गया Afghanistan, और वहां पे Taliban ने बहुत सारा जो वायलेंस है, लोगों को परेशान करना और इस्लामिक सिस्टम को इंप्लीमेंट करने की बात वो कई कई बार कह चुका है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि कई तरीके से खबरें आ रही थी कि भारत Taliban के साथ टॉक्स में है, तो ये एक स्पष्ट रूप से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेगेट किया है कि जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं हमारे जयशंकर साहब, उन्होंने Taliban से कोई बातचीत नहीं की है। ये गवर्नमेंट इंडिया का स्पेशल क्लियर स्टैंड है। यद्यपि Taliban ने भी कुछ ही घंटे पहले जो विदेश के लोग हैं, एनजीओ या अदर या अदर ऑर्गेनाइजेशन है, फॉरेन नेशनल्स हैं, मिशंस हैं, उनको अश्योर किया कि उन पे किसी भी तरीके का हमला नहीं होगा। लेकिन फिर भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपनी तरफ से एक एडवाइजरी जारी करते हुए अपने लोगों का है कि वो विशेष तरीके नॉन एसेंशियल मूवमेंट और एक्सरसाइज हैं उनसे बच के रहें, क्योंकि इस समय में किडनैपिंग के भी बहुत प्रेशर रहता है और किडनैपिंग के माध्यम से न केवल गवर्नमेंट पे प्रेशर बनाया जा सकता है बल्कि उनके परिवार और उनको भी हानि हो सकती है। उसके साथ साथ आईईडी ब्लास्ट तो आम सामान्य है, गन फायर्स हैं और रॉकेट लॉन्चिंग है, तो ये सब चीजें इनसे दूर रहने के लिए उन्हें यही सलाह दी गई है कि आप फालतू की मूवमेंट ना करें, मॉल्स और ये सब घूमने ना जाएं, बड़ी भीड़ भाड़ के इलाकों में ना जाएं, मार्केट्स में नहीं जाएं, क्योंकि इस तरीके की गतिविधि से आप अपनी न केवल अपनी लाइफ, परिवार की लाइफ, साथ ही साथ जो आप भारत देश है और जो सरकार है उसके समक्ष भी एक चुनौती उत्पन्न करते हैं। एम्बेसी ने यह भी कहा है कि Taliban ने वायलेंट एक्टिविटीज बढ़ा दी और उसमें सिविलियंस भी अछूते नहीं है, और सिविलियंस जब अछूते नहीं है तो भारतीय कोई विशेष दर्जा नहीं रखते, क्योंकि भारत और किसी उसमें कोई अंतर नहीं किया जाता, तो वहां जब सिविलियंस पर अटैक हो रहा तो उन पर भी अटैक हो जाएगा। तो इसलिए कैजुअलिटी को बचाने के लिए और अपनी सुरक्षा के लिए उन्हें यह साफ साफ रूप से बताया गया कि आप प्लीज ऐसी नॉन एसेंशियल मूवमेंट ना करें जब तक कि बहुत ही ज्यादा जरूरी नहीं है। और movement specially during peak commuting hours should also be avoided, ये ध्यान रखिए, क्योंकि ऐसे समय में किडनैपिंग जैसी जो गतिविधि है वो भी हो जाती है। और रोड से और ऐसी जगहों पे ट्रैवलिंग करते हुए military कन्वॉयज और ऐसे जो टारगेट्स हैं उनसे दूर रखने की सलाह दी गई है। मैं आपको एक स्नैपशॉट दिखा देता हूं इस एडवाइजरी का। ये देखिए, security advisory for Indian nationals in Afghanistan, ये 29 जून 2021 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रस्तुत की है, जिसमें तेरह पॉइंट हैं। ये यहाँ पे उन्होंने वेबसाइट का भी हवाला दिया है और उसके साथ साथ उन्होंने एक ईमेल आईडी भी दी है जिससे कि आप बातचीत करके अपने जो इश्यूज हैं, अगर किसी का दोस्त मित्र या फिर सगे संबंधी Afghanistan में है तो प्लीज उन्हें ये इंफॉर्मेशन दीजिए और इस वेबसाइट पे या इस ईमेल पे आप बात कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।